गरुड़ पुराण में मृत्यु के बाद की सच्चाई बताई हुई है और किस पाप की क्या सजा होती है यह भी बताया गया है। फिर भी इंसान इतने पाप क्यों करते हैं? यही बात अर्जुन ने पूछी थी श्री कृष्ण से कि व्यक्ति न चाहकर भी क्यों पाप करता है। तो भगवान ने उत्तर दिया, कामेश क्रोध एष रजोगुण समद्भवा। कामनाएं वो पाप कराती, इच्छा वो पाप कराती। हमने हमारे पास साइकिल का पैसा है बस हजार दो तीन हजार रुपया, और इच्छा जग गई मोटरसाइकिल है, तो बाकी पैसे का क्या करेंगे? उधार पकड़ेंगे ना, या ठगी करेंगे। मोटरसाइकिल ही, उसमें तेल भी जलेगा, आमदनी कम है, खर्चे बढ़ा लिए, अब क्या करेंगे? वो तो मांगने आएगा पैसा, और आपके पास होंगे नहीं जिससे उधार लिया था। फिर लड़ाई झगड़ा हो गए, हो गए पाप, लड़ाई झगड़ा, ईर्ष्या द्वेष या बेमानी आएगी। ऐसी मोटरसाइकिल की औकात है और कामना जगी कार की, फिर लड़ाई झगड़े होंगे। शादी जिससे हुई है, कामना किसी और स्त्री की जग गई, हो गया पाप। ये जो कामनाएं हैं ये हमसे पाप कराते हैं। आवश्यकताएं पाप नहीं कराती। आवश्यकता तो सबकी पूरी भगवान करते हैं, जरूरतें तो भगवान सबकी पूरी करते हैं, और कामना तो भगवान से भी किसी की पूरी नहीं होती। ये तो कामना है। तो भगवान ने गीता में आपके प्रश्न का उत्तर दिया, ये कामना ही हमसे पाप कराते हैं। इसलिए कहा कि समझदार व्यक्ति ने कि ऐसा नहीं कि कद अपने घट गए, चादर को अपनी देखकर हम खुद ही सिमट गए। अपनी चादर को देखो, उसके अनुसार खर्च करो, फिर अपराध नहीं बनेंगे। जो भगवान ने दिया उसमें संतुष्ट रहो, जो नहीं दिया उसकी चाहत मिटा दो, उसकी कामना मिटा दो, तो पाप से बच जाओगे। जो दिया भोग लो, जो नहीं दिया मन से हटाओ, तो पाप बनेंगे नहीं। तो ये पाप कैसे बनते हैं? प्रबल कामनाओं के कारण से ही। आपके प्रश्न का उत्तर है।